नमस्कार साथियों, एक बार फिर अपने चैनल VIKASH GUPTA CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, मैं विकास आज आपके बीच में, ठीक है ना, जो निर्देशांक ज्यामिति चल रहा था 7.1, जो इसका 9 और 10 सवाल बनाना, बनाने के लिए बचा था, तो साथियों चलिए इसको फटाफट बना लेते हैं, ठीक है ना। इसको बना के हम लोग चलेंगे आगे टॉपिक पर, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों, इसीलिए पहले वाली वीडियो में वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैंने 8 ही पर रोक दिया था, ठीक है। लेकिन हमने सोचा था कि इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊं, तो आपके बीच में ये भेज रहा हूं और इसके लिए मैं इसलिए ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं दोस्तों। ये पेपर में आना तय है, हर साल एक ना एक आता ज़रूर है और जब आता है तो बढ़िया नंबर देकर जाता है, 5 नंबर 4 नंबर ऐसे करके आता है साथियों। तो चलिए इसको फटाफट बनाते हैं, ठीक है ना। है तो बहुत आसान। कह रहा है कि यदि Q, ठीक, जीरो कामा वन बिंदुओं P five comma minus three और R, ठीक है, x कामा सिक्स से समदूरस्थ है। और मैंने बताया था आपको कि कहीं भी समदूरस्थ की बात अगर कहे तो पहले क्यू पी क्यू आर दो मान निकालना है, है ना। क्या करना है पहले आपको कि क्यू पी क्यू आर दो वैल्यू निकालना है और निकालने के बाद समदूरस्थ दोनों को बराबर कर देना है, Q P equal to Q R. जब आप बराबर करोगे ना तो यक्स का मान निकल जाएगा और जब साथियों यक्स का वैल्यू निकल जाएगा तो आप आसानी से क्यू आर, क्योंकि कह रहा है क्यू आर का मान भी ज्ञात करिए, तो क्यू आर के बीच की दूरी निकाल देंगे, ठीक है ना। क्यू आर का बीच की दूरी निकालेंगे साथियों, क्योंकि यक्स का मान आ जाएगा तो दूरी आपको आसानी हो जाएगी निकालने के लिए। यही तो कह रहा है। हमने कहा था सवाल एक बार दो बार तीन बार पढ़िए, अगर आपको ठीक से आ जाता है समझ में तो आप लगा सकते हो। फिर पी आर चाहिए तो पी आर चाहिए तो पर यक्स का वैल्यू तो भी होना चाहिए, तो यक्स का वैल्यू वही समदूरस्थ से निकल जाएगा। तो आप करेंगे क्या, पी आर का भी मान निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए साथियों, ये बहुत ही सस्ता सवाल है, है ना। तो चलिए इसको बनाते हैं ना, बनाएंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए हम आपके बीच में सवाल नोट करके रखें, है ना। तो चलिए समझते हैं कह क्या रहा है। तो साथियों आप देख पा रहे होंगे कि आज हम लोग प्रश्नावली 7.1 part 2 question number 9 10 और क्वेश्चन जो दिया है हम नोट, आपको ये भी ध्यान देना होगा कि यक्स का पहले वैल्यू निकालना है और समदूरस्थ हैं तो यक्स का वैल्यू समदूरस्थ के लिए कैसे निकालेंगे, पहले क्यू पी और क्यू आर निकाल लीजिए, है ना। जब इतना आप वैल्यू निकालने के बाद जब आप करेंगे तो आपको यक्स की वैल्यू आ जाएगी। जब साथियों यक्स का मान आ जाएगा तो आप आसानी से क्यू आर और पी आर का मान निकाल सकते हैं या बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। देखिए सा-, साथियों, अब चलिए हम लोग बनाते हैं। पहले हमको किसका वैल्यू चाहिए, ध्यान सुनिएगा, क्यू पी, यही तो बताया थे, क्यू पी क्यू आर, ये दो वैल्यू चाहिए। तो क्यू पी चाहिए तो पहले नोट करते हैं, तो आपको चाहिए क्यू और पी की वैल्यू, है ना। तो क्यू अगर हम देखें तो क्यू क्या है दोस्तों, जीरो कामा एक, और पी की वैल्यू देखें साथियों तो कितना दिया है, दिया है फाइव कामा माइनस तीन, है ना, दिया है। तो आप कर क्या सकते हैं, अब इसका नाम भी लिख सकते हैं क्या, X one Y one X two और वाई टू लिख सकते हैं साथियों।
अब आप इसके बीच की दूरी का फार्मूला जानते हैं, फार्मूला लिखने की आवश्यकता नहीं, फटाफट लगाएंगे ना। X two minus x one याद आया, एक्स टू का मतलब पाँच माइनस एक्स वन का whole square plus y two का मतलब माइनस तीन माइनस वाई वन का मतलब एक का होल स्क्वायर। ऐसा होगा दोस्तों, बिल्कुल होगा। अब क्या आ जाएगा, इक्वल टू अंडर रूट में पाँच में ज़ीरो जाएगा तो पाँच का वर्ग होगा, प्लस तीन और एक कितना हो जाएगा, माइनस चार का वर्ग। बोलो दोस्तों होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। अब क्या करेंगे, चलिए फटाफट वर्ग कर लेते हैं। पाँच पचे कितना हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस प्लस चार और चार का वर्ग करेंगे चार चौक सोलह हो जाएगा साथियों। अब इक्वल टू अंडर रूट में इसको हल करेंगे, चलिए छः पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह का एक हासिल लाख एक, दो एक तीन, तीन एक कितना आ गया चार, कितना आ गया साथियों अंडर रूट में कितना आ गया इकतालीस। इसी पे इसको रोक देते हैं। हमारे पास किसका वैल्यू आ गया, ये हमारा जो था ये क्यू पी का वैल्यू था। तो साथियों हमने आपको बताया था क्यू पी का आप मान निकाल लिए, बिल्कुल ना, कितना आसान था। तो जब क्यू पी का वैल्यू निकल गया तो अब क्या करेंगे, आपको निकाल लेना है क्यू आर का, है ना। क्यू आर का मान कैसे निकालेंगे, चलिए निकालते हैं। लिखेंगे क्यू आर, ठीक है, क्यू आर है ना, Q R equal to Q की वैल्यू कितना साथियों, देखिए मैंने पहले बताया था जीरो कामा एक, तो लिख लेते हैं कितना दिया है जीरो कामा एक, और आर का वैल्यू कितना दिया साथियों, एक्स कामा सिक्स दिया है ना, बिल्कुल दिया है। तो आपको क्या करना है, इसका नाम भी तो लिखना है, तो चलिए लिखते हैं। ये क्या हो जाएगा x one y one x two y two, आप लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। अब क्या करेंगे साथियों, इसके बीच की दूरी निकालिए। फार्मूला तो जानते हैं क्या होता है, x two minus x one, x two का मतलब क्या है एक्स माइनस एक्स वन का मतलब जीरो का whole square plus y two मतलब सिक्स माइनस वाई वन का मतलब वन का होल स्क्वायर। अब साथियों क्या हो जाएगा, इक्वल टू अंडर रूट में एक्स में ज़ीरो जाएगा तो एक्स, और यहाँ क्या लग जाएगा स्क्वायर प्लस सिक्स में से एक जाएगा तो फाइव का होल स्क्वायर लग जाएगा दोस्तों। फिर क्या आ जाएगा साथियों बताइए, बिल्कुल बताइए, बहुत ही आसान है। तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, लेकिन जब पाँच का वर्ग करेंगे तो पाँच पचे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल। अब मैं आपको याद होगा मैंने क्या बताया था कि आपको क्यू पी, ये जो क्यू पी है, क्यू, ये जो क्यू पी है क्यू आर के बराबर होना चाहिए। देखिए आपके बीच में जो ये किसका वैल्यू आया है ना, क्यू आर का, ये वैल्यू किसका है साथियों, क्यू आर का वैल्यू आ गया है ना। अब मैंने आपको बताया था समदूरस्थ हैं, तो समदूरस्थ के लिए हम लोग क्या करते हैं कि क्यू पी क्यू आर के बराबर कर देते हैं। क्या करते हैं साथियों, क्यू पी क्यू आर के बराबर करते हैं। चलिए यहाँ बनाते हैं, ठीक है ना। तो Q P Q P equal to Q R है ना दोस्तों, बिल्कुल इतना कर सकते हैं आप, Q P equal to Q R. ऐसा क्यों, क्योंकि ये समदूरस्थ हैं। अब साथियों एक चीज़ बताइए आप, क्यू पी और आप देखे थे क्यू पी का वैल्यू कितना आता है, देखते हैं फटाफट। तो क्यू पी का वैल्यू आया है अंडर रूट में इकतालीस। तो चलिए लिखते हैं क्या आया है, अंडर रूट में इकतालीस इक्वल टू क्यू आर, है ना। तो क्यू आर का भी तो मान चाहिए, तो कितना है दोस्तों, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस। तो चलिए लिखते हैं क्या आ जाएगा, अंडर रूट में एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, पच्चीस, बिल्कुल हो जाएगा दोस्तों। अब क्या करेंगे साथियों, इतना करने के बाद अब आपको क्या कर देना है, दोनों पक्षों का क्या कर देना है, वर्ग। तो लिखेंगे यहाँ क्या लिखेंगे, दोनों दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, है ना साथी, बिल्कुल। तो वर्ग करेंगे तो करणी बिल्कुल हट जाएगी। तो यहाँ कितना बचेगा, इकतालीस बराबर, और यहाँ क्या बचेगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस। अब दोस्तों इसको सही से लिख भी सकते हैं, इसको आगे पीछे भी कर सकते हैं। कैसे, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस इक्वल टू इकतालीस, एक्स स्क्वायर इक्वल टू, अब एक काम करिए प्लस है इस तरफ जाएगा तो माइनस इकतालीस माइनस कितना हो गया दोस्तों, पच्चीस हो जाएगा। बताइए ना, इकतालीस माइनस कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। और आप घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह। एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ जाएगा, सोलह, और एक्स का मान निकालेंगे तो प्लस माइनस चार चौक सोलह। तो आपके पास प्लस माइनस में कितना आ गया, चार आ गया। तो साथियों मेरे पास ये तो आया है ना, देखिए यक्स जो मैंने आर लिखा था, देखिए आर लिखा था ना, यक्स का मान छः, तो इसका क्या आया है, प्लस माइनस कितना है, प्लस माइनस चार, यही तो आया है। तो चलिए इसको फटाफट, अब तो ये तो निकल गया। अब हमें करना क्या है, क्यू आर और पी आर का मान निकालना है। तो साथियों चलिए बनाते हैं इसको, है ना। देखिए अब लिखेंगे किसका वैल्यू मुझे चाहिए था, बताइए फटाफट। मुझे चाहिए था, ठीक है ना, तो पहले आर का निर्देशांक लिख लेते हैं, लिख लेते हैं क्या दिया था, आर का, आर का निर्देशांक, निर्दे निर्देशांक कितना था साथियों, तो कितना था, कितना था, देखिए यहाँ कितना था, याद रखिएगा कितना था, x comma six, x comma six, और यक्स के जगह पे कितना है, प्लस माइनस में आया है। तो साथियों तो यक्स एक बार चार कामा छः ले लीजिए और एक बार ले सकते हैं या, या चार माइनस चार कामा सिक्स। ऐसा क्यों हमने किया साथियों, क्योंकि आप जानते हैं, क्योंकि प्लस माइनस में चार आया था, एक बार प्लस होगा और एक बार माइनस, एक बार प्लस में होगा एक बार माइनस में होगा। तो साथियों इतना तो हम लोग कर लिए, चलिए फटाफट बनाते हैं। अब मुझे क्यू आर का मान निकालना था, है ना, क्यू आर का वैल्यू निकालना था, है ना। तो क्यू, क्यू, क्यू का मान देखते हैं कहाँ है, आप देखिए फटाफट, क्यू है ना, क्यू चाहिए क्योंकि क्यू आर का मान चाहिए, आर का मेरे पास तो है लेकिन मेरे पास क्यू का मान नहीं है। तो क्यू आप देखेंगे फटाफट, तो चलिए देखते हैं क्यू क्या है। क्यू हमारा क्या है, जीरो कामा एक। तो दोस्तों क्यू का मान है जीरो कामा एक, यहाँ हो जाएगा जीरो कामा एक हो जाएगा, और आर का मान दो आया है, एक तो आया है चार कामा छः और एक आया है माइनस चार कामा छः, दोनों निकाल लेंगे, ठीक है ना, दोनों निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए अब आपको करना क्या है, आपको सरल तरीके से x one, y one, x two और वाई टू नाम लिख लेना है। अब इनके बीच की दूरी निकालना है साथियों, है ना, इनके बीच का क्या निकालना है, दूरी। तो फार्मूला आप जानते हैं, अंडर रूट में एक्स टू मतलब चार माइनस जीरो का square plus y two, y two का मतलब छः, वाई वन का मतलब एक का वर्ग बराबर अंडर रूट में चार में से जीरो जाएगा तो दोस्तों कितना आएगा, चार ही आएगा, और प्लस छः में से एक जाएगा तो पाँच का वर्ग, फिर दोस्तों आ जाएगा इक्वल टू अंडर रूट में चार चौक सोलह और पचवा कितना हो जाएगा पच्चीस, यही तो होगा। अब दोस्तों इसको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, अंडर रूट में इकतालीस, कितना हो जाएगा अंडर रूट में इकतालीस हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, बिल्कुल हो जाएगा। देखिए साथियों ये हमने कब लिया था, जब प्लस के लिए, है ना, किसके लिए आया है, प्लस के लिए आया है। तो एक बार माइनस के लिए भी देख लेते हैं कितना आता है। तो लिखेंगे ना क्यू आर इक्वल टू, एक तो क्यू का मान जीरो कामा, ये क्यू का मान तो नहीं बदलेगा, लेकिन आर जो है हमारा, अब एक बार माइनस चार कामा कितना रखेंगे सिक्स, आंसर तो एक ही आएगा, ठीक है ना, इसमें एक ही आएगा। तो अब क्या करेंगे, आपको याद है हमने क्या बताया था, इनके बीच की दूरी निकालनी है, है ना। तो यक्स टू माइनस चार माइनस एक्स वन जीरो का square plus y two, y two का मतलब कितना हो जाएगा सिक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, देखिए वही आ रहा है, बिल्कुल वही आ रहा है। तो इक्वल टू आ जाएगा अंडर रूट में ये माइनस चार का वर्ग बचेगा प्लस छः में से एक जाएगा तो पाँच का वर्ग इक्वल टू अंडर रूट में चार चौक सोलह प्लस पचवा पच्चीस इक्वल टू अंडर रूट में कितना आ गया साथियों इकतालीस। देखिए आया कि नहीं आया, बिल्कुल आ गया। देखिए इसका भी आया था अंडर रूट इकतालीस, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो हमने क्यू आर का मान निकाल दिया। अभी तो क्यू आर का तो मान निकल गया, लेकिन तो पी आर का तो भी मान निकालना है। तो चलिए पी आर का भी मान निकाल लेते हैं। तो पी आर इक्वल टू, अब सपोज कीजिए पी का वैल्यू कितना है, तो देख लेते हैं। चलिए यहाँ देखते हैं पी का मान कितना है। देखिए दोस्तों पी का मान है पाँच कामा माइनस तीन, तो लिखते हैं, है ना, पी का मान है पाँच कामा माइनस तीन, तो पाँच कामा माइनस तीन है ना साथियों। और आर का मान दो है, एक तो प्लस में है एक तो माइनस में है। अभी तो प्लस वाला कर लेते हैं तब माइनस वाला करते हैं, ठीक है। तो इतना करने के बाद आपको तो पता है, है ना, कि इसका नाम यक्स वन, ये वाई वन, ये यक्स टू और ये वाई टू, है ना, बिल्कुल। अब चलिए इसके बीच की दूरी निकालते हैं फटाफट। तो क्या आ जाएगा, अंडर रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y one, तो माइनस माइनस प्लस का तीन का होल स्क्वायर हो जाएगा। और साथियों कितना आ जाएगा, इक्वल टू अंडर रूट में चार में से पाँच जाएगा तो माइनस एक का वर्ग प्लस छः तीन नौ का वर्ग और इक्वल टू अंडर रूट में एक का वर्ग करेंगे एक और नौ नौ इक्यासी, अंडर रूट में दोस्तों कितना आ जाएगा बयासी। आया कि नहीं आया, बिल्कुल आया।
तो ये किसके लिए था, जब मैं पॉजिटिव लिया था, है ना। एक बार निगेटिव लेकर देखते हैं तो P, P का वैल्यू कितना, पी आर, पी का वैल्यू कितना दिया है पाँच कामा माइनस तीन, और आर का लेंगे माइनस चार कामा छः, ठीक है ना। एक बार पॉजिटिव लिए थे, एक बार निगेटिव लेते हैं ना, प्लस माइनस में था बिल्कुल। अब क्या करेंगे साथियों, चलिए निकालते हैं। अब आप जानते हैं अंडर रूट में x two minus x one का whole square plus y two, y two कितना साथियों six minus y one plus तीन हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। अब साथियों हो जाएगा अंडर रूट में पाँच चार माइनस नौ का होल स्क्वायर प्लस छः तीन नौ का वर्ग हो जाएगा। अब साथियों आ जाएगा कितना, नौ नौ इक्यासी प्लस नौ नौ इक्यासी, ठीक है ना, आएगा। आप इसको ऐड करेंगे तो एक एक कितना हो जाएगा दो, आठ आठ सोलह, है ना, एक एक दो आठ आठ सोलह। और साथियों इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, नौ अंडर रूट टू, क्योंकि नौ नौ इक्यासी, इक्यासी दूना एक सौ बासठ, तो आपका दो आंसर आया। तो आप देख रहे हैं आपका पी आर का मान दो है, एक आया है अंडर रूट में बयासी, एक है नौ अंडर रूट में टू। तो दोस्तों कितना आसान था, देखिए मैं आराम आराम से सरल तरीके से बना लिए, बिल्कुल बना सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है साथियों, बहुत ही सस्ता सवाल है, ये पेपर में आता भी है। चलिए अंतिम सवाल आ रहा है टेन नंबर, इसको भी फटाफट हम लोग बना लेते हैं। क्या कह रहा है दोस्तों, एक्स और वाई के ऐसे संबंध ज्ञात कीजिए। ध्यान देना, एक्स और वाई के संबंध समीकरण निकालना है ना। एक्स बिंदु एक्स कामा वाई, एक तो दिया है एक्स कामा वाई दिया है ना दोस्तों, बिल्कुल दिया है। तो जो एक्स कामा वाई दिया इसका नाम हम क्या रख देते हैं ए, और जो अगला वाला पॉइंट होगा दिया होगा उसका नाम बी, तीन कामा छः, तो इसका नाम रख देते हैं तीन कामा छः बी, और अगला वाला पॉइंट जो दिया होगा उसका नाम सी रखेंगे, तो क्या हो जाएगा माइनस तीन कामा चार। देखिए समदूरस्थ हैं, माइनस तीन कामा चार, माइनस तीन कामा चार। और दोस्तों याद होना चाहिए, मैं क्या बताया था आपको, क्या बताया था हमने आपको, यही नहीं समझाया था कि आप समदूरस्थ कहेगा तो ए बी और क्या निकालना है ए सी, ये तो बताए थे, ए बी और क्या निकालना है ए सी। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, समदूरस्थ हैं और एक्स वाई में संबंध स्थापित करना है, तो बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है साथियों, हम लोग बहुत गजब बना लेंगे, बहुत मज़ा आ जाएगा। तो क्या करेंगे, पहले हमें ए बी चाहिए, समदूरस्थ है याद रखना, मैंने पहले बताया था ए बी ए सी निकालना है आपको। तो ए बी निकालेंगे तो लिखेंगे A B equal to, A की वैल्यू कितना साथियों एक्स कामा वाई, और बी की वैल्यू कितना साथियों तीन कामा छः। अब आप तो फार्मूला जानते ही हैं साथियों, क्या जानते हैं, अंडर रूट में है ना, अंडर रूट में एक्स टू माइनस तीन, और यहाँ क्या हो जाएगा एक्स का whole square plus y two, y two का मतलब सिक्स माइनस वाई वन का मतलब वाई का होल स्क्वायर होगा कि नहीं होगा साथियों, बिल्कुल हो जाएगा। तो ये हमने किसका मान निकाल लिया, ए बी का, है ना, तो ए बी का वैल्यू निकल गया। तो अब ए बी का तो दोस्तों वैल्यू हम लोग निकाल लिए, लेकिन मुझे अभी तो ए सी का भी तो चाहिए। तो चलिए ए सी का फटाफट निकाल लेते हैं। तो ए सी इक्वल टू ए का वैल्यू कितना है, एक्स कामा वाई, और सी का वैल्यू है साथियों माइनस तीन कामा चार, है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो साथियों इसका भी जब निकालेंगे तो अंडर रूट में एक्स टू माइनस तीन माइनस एक्स वन का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो साथियों देखिए आपके पास ए सी का भी वैल्यू आ गया, किसका आ गया, ए सी का भी मान आपके बीच में आ गया। तो ए बी और ए सी आ गया। और अब शुरू में याद करिए मैं क्या बताया था, अगर कहीं समदूरस्थ की बात होती है तो दोनों हम लोग क्या करते हैं, इक्वल कर देते हैं। तो चलिए फटाफट करते हैं इक्वल, है ना। तो चलिए अब क्या लिखेंगे दोस्तों, अब लिखेंगे क्या कि समदूरस्थ है, चूंकि बिंदु, चूंकि लिख देते हैं, चूंकि, है ना, चूंकि बिंदु बिंदु सॉरी चूंकि बिंदु बिंदु, ठीक है ना, x comma x comma y, x comma y, ठीक है ना, और क्या है बिंदुओं, ठीक है ना, बिंदुओं बिंदुओं बिंदुओं, कौन कौन से दोस्तों थे फटाफट बताइए। एक तो था तीन कामा छः और एक था कितना माइनस तीन कामा चार, है ना, पर समदूरस्थ हैं, पर सम सम दूरस्थ समदूरस्थ है ना, समदूरस्थ हैं, है ना, बिल्कुल आप इसको इतना लिख लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब साथियों क्या करेंगे, तो आप जब इतना कर लिए तो ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए सी। तो क्या लिखेंगे, ए बी, है ना, A B equal to A C, है ना, इतना कर लेंगे। तो ए बी, ए बी का वैल्यू खोजते हैं दोस्तों, दिया है ए बी का मान कितना दिया है, लिख लेते हैं, दिया है अंडर रूट में, ठीक है ना, यहाँ दिया तीन माइनस एक्स का whole square plus six minus y का होल स्क्वायर अंडर रूट, यही दिया है। अब दोस्तों क्या करेंगे, इक्वल टू, है ना, और हमको क्या चाहिए ए सी, और ए सी का वैल्यू कितना दिया साथियों, दिया है माइनस तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस, और यहाँ साथियों दिया चार माइनस वाई का होल स्क्वायर, तो दिया है ना। तो अब क्या करेंगे, जब इतना हो जाएगा साथियों, तो अब इतना करने के बाद आपको एक काम करना है, लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, क्या लिखेंगे साथियों, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। चलिए लिखते हैं, लिखेंगे दोनों, दोनों पक्षों का, पक्षों का वर्ग, वर्ग करने पर। तो चलिए दोस्तों करते हैं, जब दोनों पक्ष का वर्ग करेंगे तो ये अंडर रूट टूट जाएगा, तो बचेगा कितना, थ्री माइनस एक्स का whole square plus six minus y का होल स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ बचेगा माइनस तीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस चार माइनस वाई का होल स्क्वायर, यही बचेगा।
बिल्कुल यही बचेगा दोस्तों। चलिए वर्क कर लेते हैं फटाफट। देखिए इसमें फार्मूला क्या लगेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो देखिए ए स्क्वायर माने ए स्क्वायर, ए तीन का वर्ग करेंगे तीन तरीक का नौ प्लस बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर minus two A A B, B का मतलब एक्स प्लस यहाँ क्या हो जाएगा ए स्क्वायर माने छः छवा का छत्तीस plus B square Y square, फिर क्या हो जाएगा माइनस टू ए बी होगा कि नहीं दोस्तों। देखिए कितना आसान है, इक्वल टू इक्वल टू लगा देते हैं, इसको भी तोड़ना पड़ेगा, इसको भी करना पड़ेगा। चलिए करते हैं, ए स्क्वायर तो माइनस तीन का वर्ग करेंगे तीन तरीक का नौ, फिर प्लस बी स्क्वायर का मतलब एक्स स्क्वायर, फिर दोस्तों माइनस टू ए, ए का मतलब कितना दोस्तों, कितना हो जाएगा, डायरेक्ट कर लेते हैं फटाफट, डायरेक्ट कर लेते हैं ना, तो टू ए बी मतलब तीन दूनी छः एक्स हो जाएगा, तो प्लस छः एक्स हो जाएगा, प्लस छः एक्स, प्लस छः एक्स हो गया, ठीक है, प्लस छः एक्स हो गया और प्लस यहाँ है तो प्लस में लिखेंगे ए स्क्वायर माने चार चौक सोलह प्लस बी स्क्वायर माने वाई स्क्वायर, फिर माइनस टू ए बी, तो दो चौक आठ वाई, दो चौक कितना हो जाएगा दो गुणे चार गुणे वाई, लिख ही लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए साथियों इतना तो हम लोग कर लिए, अब कितना है नोट कर लेते हैं, है दोस्तों कितना नोट कर लेते हैं, कितना दिया है, दिया है नौ प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, नौ प्लस एक्स स्क्वायर दिया है। तो अब दोस्तों इतना तो दिया है, अब क्या करेंगे फटाफट देखते हैं, नौ प्लस एक्स स्क्वायर और क्या दिया है माइनस तीन दूनी छः एक्स है ना, माइनस माइनस तीन दूनी छः एक्स प्लस और क्या दिया दोस्तों, दिया है छत्तीस प्लस वाई स्क्वायर, छत्तीस प्लस वाई स्क्वायर तो हो जाएगा छत्तीस प्लस वाई स्क्वायर और क्या दिया दोस्तों, दिया है माइनस है ना, माइनस में दिया ना, छः दूनी कितना हो जाएगा बारह वाई, माइनस बारह वाई, तो यहाँ हो जाएगा माइनस बारह वाई हो जाएगा। और दोस्तों क्या दिया है, ठीक है ना, इतना तो हो गया, इक्वल टू लगा है, तो चलिए इक्वल टू कितना फिर आया है देख लेते हैं फटाफट। दिया दोस्तों नौ प्लस एक्स स्क्वायर, नौ प्लस एक्स स्क्वायर तो हो जाएगा नौ प्लस एक्स स्क्वायर और क्या दिया दोस्तों प्लस छः एक्स प्लस सोलह, प्लस छः एक्स प्लस छः एक्स प्लस सोलह दिया दोस्तों, है ना। तो छः एक्स प्लस कितना दिया दोस्तों सोलह दिया है और क्या दिया है ना वाई स्क्वायर माइनस चार दूनी आठ वाई, वाई स्क्वायर माइनस आठ वाई, वाई स्क्वायर माइनस आठ वाई, वाई स्क्वायर माइनस आठ वाई। देखिए सवाल को हम नोट कर लिए, ठीक है ना। जब दोस्तों सवाल को नोट कर लिए, अब क्या करना है, कुछ तो करना नहीं है बिल्कुल, अब आपको पक्षांतर करके बस क्या कर लेना है, रख लेना है। तो चलिए रखते हैं, कैसे, अब देखिए, ये देखिए अच्छे से देखिएगा, ये नौ प्लस एक्स स्क्वायर यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो नौ प्लस इसका भी कट विदाई कर दी, इसका विदाई हम कर दिए। अब यहाँ कितना दोस्तों बच, बचा, माइनस छः एक्स बचा है ना। अब इधर देखो, इधर देखो अच्छे से, यहाँ क्या है, प्लस छः एक्स है, इस तरफ आएगा तो ये भी क्या हो जाएगा, माइनस छः एक्स हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ क्या है, वाई स्क्वायर, तो ये भी प्लस है और ये प्लस से चला जाएगा, याद रखना दोनों तरफ प्लस प्लस रहेंगे तभी जाएंगे, तो ये भी चला गया। अब बचा कितना दोस्तों, यहाँ है माइनस बारह वाई, ठीक है, तो माइनस बारह वाई, यहाँ माइनस कितना है, आठ वाई है ना, तो इसको भी इस तरह लाएंगे तो प्लस हो जाएगा आठ वाई, ठीक है दोस्तों। और प्लस यहाँ कितना है, छत्तीस, तो प्लस छत्तीस, और यहाँ प्लस में सोलह है, इस तरफ आएगा तो माइनस में क्या हो जाएगा, सोलह इक्वल टू क्या बचा, जीरो बचा है ना दोस्तों। अब करते हैं चलिए फटाफट। <clears throat> अब क्या करेंगे दोस्तों, देखिए इधर, इधर देखिए छः छः कितना हो जाएगा, माइनस बारह एक्स होगा, बताइए होगा कि नहीं होगा। और यहाँ देखिए बारह में से आठ जाएगा तो बड़ा वाला चिन्ह माइनस लग जाएगा, ठीक है ना, तो बारह में से आठ जाएगा तो चार वाई, आठ चार बारह, चार वाई हो गया। और यहाँ प्लस है प्लस छत्तीस, छः में से छः जाएगा जीरो, तीन में से एक गया दो, है ना दोस्तों, तो कितना आ गया, बीस आ गया, इक्वल टू कितना आ गया, जीरो। अगर हम माइनस चार कॉमन ले लें दोस्तों तो यहाँ आ जाएगा चार तिहाई बारह, तीन एक्स प्लस, ठीक है, वाई भर बचेगा, माइनस चार पंचे बीस इक्वल टू जीरो। इसको इस तरफ भेजेंगे साथियों तो कितना हो जाएगा, three x plus y minus पाँच इक्वल टू ज़ीरो। तो आप देख रहे हैं ना, कि आप देख रहे हैं ना, यही हमारा क्या हो गया दोस्तों, ये हमारा एक्स वाई के लिए क्या हो गया, संबंध हो गया। कितना आसान था, कितना हम लोग सरल तरीके से बना लें। अगर दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें बिल्कुल, और आप कमेंट ज़रूर करें, ठीक है ना। कमेंट से आपको हमें ये पता चलता है कि आप लोग देख रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है, तो आपको जो भी दिक्कत हो आप अवश्य बताएं, ठीक है ना, उसको नेक्स्ट वीडियो में अवश्य जो है कि समाधान किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।